सोने की है ये
माँ कसम धन्नी, तू तो पैदाइशी किस्मत वाला है।
दोस्तों आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Nani और Keerthi Suresh स्टारर फिल्म दसरा के बाईसवें दिन के Box Office Collection के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के Box Office रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों वीडियो को स्किप न करें, वीडियो को अंत तक देखें। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि Nani और Keerthi Suresh स्टारर ये फिल्म तीस मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। यह एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी का निर्देशन श्रीकांत ने की है। दसरा मूवी की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट पैंसठ करोड़ रुपए बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो Nani और Keerthi Suresh स्टारर फिल्म दसरा को आईपीएल की वजह से काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। आईपीएल की वजह से Nani और Keerthi Suresh की फिल्म दसरा के इवनिंग और नाइट के कलेक्शन में गिरावट आ जाती है, जिसका सीधा असर फिल्म के कलेक्शन पर दिखाई दे रहा है। इसके बावजूद Nani और Keerthi Suresh की ये फिल्म Box Office पर जबरदस्त प्रदर्शन किया है। दोस्तों आपको बता दूं कि ये मूवी पहले दिन Box Office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए तेईस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी। अगर बात करें इस मूवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो ये मूवी पहले वीक में Box Office पर जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए उनहत्तर करोड़ दस लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही थी, जबकि यह मूवी दूसरे वीक में Box Office पर आठ करोड़ इक्कीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। वहीं अगर बात करें इस मूवी के तीसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो दसरा मूवी सोलहवें दिन यानी रिलीज के दूसरे शुक्रवार को Box Office पर पैंतीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि यह मूवी सत्रहवें दिन यानी रिलीज के तीसरे शनिवार को Box Office पर साठ लाख रुपए का बिजनेस करने में सफल रही थी। वहीं अगर बात करें इस मूवी के अठारहवें दिन यानी रिलीज के तीसरे रविवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो ये मूवी अठारहवें दिन यानी रविवार को Box Office पर अड़सठ लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि यह मूवी इक्कीसवें दिन यानी बुधवार को Box Office पर लगभग सत्ताईस लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। दोस्तों इस तरह से दसरा मूवी के अब तक के इक्कीस दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन उन्नासी करोड़ छिहत्तर लाख रुपए हो गया है, जबकि इस मूवी का अब तक का इक्कीस दिनों का इंडिया ग्रास कलेक्शन तिरानवे करोड़ नब्बे लाख रुपए हो चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के अब तक के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी का अब तक का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए हो गया है। वहीं अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो ये मूवी ओवरसीज मार्केट में अब तक इक्कीस करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के बाईसवें दिन यानी गुरुवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी बाईसवें दिन यानी गुरुवार को Box Office पर लगभग पच्चीस लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इस तरह से दसरा मूवी के अब तक के कलेक्शन में आज यानी बाईसवें दिन का कलेक्शन जोड़ दिया जाए तो इस मूवी का अब तक का बाईस दिनों का टोटल नेट कलेक्शन अस्सी करोड़ एक लाख रुपए हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।